तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेका है हूँ प्रिलिम्स ऐसी सीरीज में हम जानेंगे यूक्रेइन एन रशिया वार से रिलेटेट थर्टीन इंपोर्टेंट कार्ड्स या थर्टीन इंपोर्टेंट टॉपिक्स जो कि अभी करण्टी न्यूस में हैं जो कि आप से प्र दोस्तों ये मैंने अपने experience के साफ से सेलेक्ट किया हैं जो जो मैंने UPSC या किसी भी state level exam में जो भी questions आए हैं उनी के basis पे मैंने इन topics को सेलेक्ट किया है जो कि आप से पूछे जा सकते हैं प्रिलिम्स इजामिनेशन में तो दोस्तों येदि आप नए है आप हमारे चैनल प तो subscribe कर लेना अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों जैसे कि मैंने कहा इसके अंदर हम 13 cards जैसे एक sweet के होते हैं किसी भी deck of cards में वैसे ही हम 13 important cards देखने वाले हैं जो कि आप अभी screenshot में जो थम नेल है उसमें आप देख पा रहे होंगे ये topics हम cover करेंगे तो आईए दोस्तो तो शुरू करते हैं हम आज का ये video तो important topics को नवन से देखने वाले हैं वो देख लेते हैं सबसे पहले Donbass region के बारे में जानेंगे Operation Ganga, NATO, CSTO, Swift बहुत news में राया है अभी इसके बारे में जानेंगे बहुत अच्छे से क्योंकि ये question अलड़ी पूछा गया है तो अब तो ये news में है तो बहुत ज़्यादा चांसे इसके पूछ जानेंगे Cuba Missile Crisis के बारे में जानेंगे Geography of the region जो Ukraine Russia के आसपस की region है उसकी geography के बारे में जानेंगे बहुत important question बनते हैं वहां से और पूछे भी जाते हैं तो ये देखेंगे हम फिर देखेंगे हम Head of States of the region कौन गान है ज उक्रिंट पर तो ये क्या होता है इसके बारे में जानेंगे Parliaments of the world के बारे में जानेंगे Duma आपने सुना होगा Kremlin सुना होगा भी बहुत news में तो इनसे related topics आज की वीडियो में cover करेंगे और कल मैं आपके लिए लेकर होगा बचे हुए topics तो दोस्तों पहला topic देखने देखने दे शुरू करते था Golan Heights आपको देदेंगे कि Astronomy से related है कोई स्टार है या फिर कोई वार प्लेस है तो उसमें से आपको सिलेक करना होगा कौन से है तो उससे मैं confused होंगे तो इसलिए Golan Heights पूछा गया तो Donbass region अभी बहुत news में है यह मैं आपको main booster shot video में already इसके बारे में detail से समझा चेका हूँ Donbass region के बारे में जिसका कि link आपकी screen पे से मैं flash कर रहोगा जिसको click करके आप देख सकते हैं तो Donbass region दोस्तो Eastern Ukraine जहां पर की युद्ध चल रहा है उसके जो separatist जो दो प्रोविंस है या states कह सकते हैं अब हुने जिनने की रशिया ने अभी अभी declare कर दिया है independent republic declare कर दिया था war करने से पहले February में तो उस region को कहा जाता है Donbass region तो यह Converse province है Donetsk and Luhansk तो यह आपको याद रखना है और Donbass region कि से related है Eastern Ukraine से related है और यह दो region है इसके अंदर और यह region किसके लिए famous है factories के लिए या commercial activity के लिए बहुत famous है ठीक है तो पहला topic है Donbass region तो पहला card आपने याद कर ल विए बहुत निउस में आ रहा है तो operation गंगा के बारे में जान लेते हैं तो operation गंगा में क्या है कि basically यह जो है operation कराया जा रहा है Indian government दवारा to bring back Indians stranded in Ukraine जो Ukraine में हमारे Indians रहे गे हैं especially students जो है वहाँ पे medical के उनको वापस लाने का काम किया जा रहा है operation गंगा के नाम से तो यह यह प्रवाइजरी जो अमबैसी शेर करता है वह आप सारा इससे देख सकते हैं जो की स्टूरेंट्स आफसे में वह देख सकते हैं ठीक है और 24-7 कंट्रोल सेंटर शुरू कहीं गए थे ऑपरेशन गंगा के थूटरू और जो एवैक्वेशन है वह हंग्री पोलेंड रोमेनी और सोलवाक रिपबलिक जैसी कंट्रीज जो की बॉर्डरिंग कंट्रीज हैं यूकरेन की उनसे करवाया जा रहा है वहापे मिनिस्टर्स को भी भेजा गया आपको जैसे पता ही होगा तो यह सब कराया जा रहा है ओपरेशन गंगा के थूटरू तो यह तो दोस्तों था ओ इसका स्क्रीनशॉट अब जरूर ले लेना बहुत इंपोर्टेंट कोईशन बन सकता है इससे वंदे भारत मिशन 2020-21 में कराया था कोवीड रिलीफ के लिए जो कोवीड में हमारे इंडियन्स फाज गये थे बाहर उनके लिए कराया गया था वंदे भारत मिशन कुएथ एर फिर ऑपरेशन राहत वेरी इंपोर्टेंट 2015 में कराया गया था येमन से तो येमन से जो युद चड़ा था छिड़ा था वहां पे जो हमारे इंडियन्स फाज़े थे उनको निकालने के लिए ऑपरेशन कौन से गया था राहत ऐसे ही ऑपरेशन मैत्री जो नेपाल अर्थ जी को जब मारा गया था तो वहां से जो इंडियन्स को लाया गया था उसको का गया था उपरेशन समुद्र से तु ये भी लास्ट ये करा गया था 2020 में सौरी कोवीट रिलीफ के लिए था ये हम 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 हमेनेटेरियन एड भेज रहे था और एवएक्वेशन भेज रहे था इंडियन ओशान जाए जाते। लास्ली ओपरिशन सकुण बेरूट मेर अनकी लेबनान हो था तो लेबनान से जो प...' अबरेशन गंगा क्योकी न्यूज में इसलिए हम ये पढ़ रहे हैं ठीक है अब देख लेते हैं नेटो के बारे में नेटो का मैं अल्रीड आपको में बूट शॉर्ट सीरीज में पता चुका हूँ जो कि मैं आपको पहले भी लिंक शेयर करा हूँ है तो उसके अंदर ये ड तो नेटो है North Atlantic Treaty Organization इसकी फुल फॉर्म है और इसको का जाता है North Atlantic Alliance और ये है क्या बिसिकली Intergovernmental Military Alliance between 27 European Countries, 2 North American Countries and 1 Eurasian Country और ये क्या कहता है The Organization Implement North Atlantic Treaty जो की साइन की गे थी 4 April 1949 को तो दोसों बिसिकली क्या है ये जो 27 European Countries हैं दो North American Canada और US से और 1 Eurasian Country इनको मिला के एक साइन की अगी थी Treaty 1949 में जिसमें इनिशली 12 थे Countries अब 30 Countries हो गई है तो इसके अंदर का गए कि अगर वार अगर किसी एक कंट्री के गेस होती है इन 30 Countries में से तो उसको माना जाएगा कि सब के 30 के गेस वार चेड़ी है एक कंट्री ने और सारी की सारी 30 Countries एक साथ बचाने के लिए आ जाएंगी जिस कंट्री पे वार हुई है उसको तो यूकरेन जो है वो इसका member बनना चाता था यही main contagious point है वार का रश्या का यूकरेन में यूकरेन में रश्या कहता है कि ये नेटो में चला गए यूकरेन तो बहुत borders पे आ जेंगी हमाद नेटो की missiles इसलिए यूकरेन का नेटो में जाना सही नहीं है इसलिए वो वार कर तो नेटो में ये 30 countries है ठीक है थोड़े सा और जान लेते हैं नेटो के बारे में ये collective security system है जैसे कि मैंने पताया कि mutual defense करेंगे हम कि अगर एक पर defense होगा किसी external party से attack होगा तो उसको माना जाएगा कि वो सब पर एक attack है इसका headquarter है Brussels Belgium में और इसकी जो command यानि की military command जो है इनकी joint उसका headquarter है Mons Belgium very important दोनों आप याद कर सकते हैं Secretary General NATO के है Jen Stollenberg ये अभी question पूछा जा सकता है क्योंकि वो रोज आते है news में शाम को आप देखते ही होंगे अपना एक press release देते हैं या press media से अपनी क्या-क्या उन्होंने steps लिए हैं वो पताते हैं तो Jen Stollenberg ये आपको याद रखन है Secretary General है NATO के फिर इसमें नीशली 12 countries थी अब 30 होगी है जैसे कि मैंने बता है Eastward expansion हो रही है NATO की इसलिए Russia ने अटक करा ये वो reason देता है इसकी जो most recent country है हुई थी March 2020 में हुई थी North Macedonia और अभी जो line में लगी हुई है aspiring members है Bosnia है है जोजिया एंड उक्रेंड ये सारे की सारी ex-soviet countries है ये सारी members बनना चाहती है NATO का जो की रशिया उसको resist करता है ठीक ये सारी 30 countries आपको याद करने की ये ज़रूरत नहीं है एक overview होना चाहिए आपको पता होना चाहिए कि कौन कों चाहती है और उनका eastern flank क्या है जहां पर लड़ाई हो रही है ये सारी की सारे मैंने आपको maps पर दिखा दी है ये countries कौन कौन सी है ठीक है और जो लड़ाई हो रही है वो देख सकते हैं जो अगली screenshot है इसके अंदर जो green light green से countries देख रहे हैं Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Hungary, Slovakia, Romania, Bulgaria, Turkey ये सार तो इसमें buffer country कौन सी? Ukraine और Belarus तो Belarus तो रशिया के साथ already है यूकरेन अगर चला जाता है तो रशिया कहता है हमारा बहुत सारा area जो है danger में आ जाएगा क्योंकि जो NATO की missiles और आर्मी है वो Ukraine के eastern border पे आ जाएंगी और इस जो green line आप देख रहे हैं shift हो जाएगी रशिया की तरफ अब आजाते हैं CSTO पर NATO की opposing organization आप कह सकते ही है CSTO तो इसकी full form क्या है collective security treaty organization बहुत important है full form पुछी जा सकते है collective security treaty organization अब यह कह है 1991 में जब split हो गया था Soviet Union उसके बाद है कि इनोंने अपनी security के लिए countries जो अजाद ही थी आपस में एक इनोंने treaty बनाई थी NATO की तरह कि अगर हम प exist करेंगे ठीक है तो 1992 में 15 में को इन 6 countries ने जो कि एक Soviet state थी Soviet Union की state थी इन में से जो कि है Russia, Armenia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajakistan और Uzbekistan इनोंने एक treaty sign की थी basically आप जान देख सकते हैं यह Central Asian Republic लिकसेंजिन को हम जान देए CIS के नाम से ठीक है और इसको का गया था ताशकन पैक्ट और ताशकन टीजी टाशकन जो है वो उस्वेकिस्तान की capital है तो बहां sign की गए थी इन 6 countries के बीच में तो Russia ने अपने defense के लिए NATO की opposite एक बनाई थी CSTO 1992 में इसके बाद क्या हुआ था तीन और countries एड हो गए थी इसमें Azerbaijan, Belarus and Georgia ठीक ये 1994 में ये 9 countries हो गए थी फिर क्या हुआ 1999 में 6 countries ने इसको renew कर दिया और Azerbaijan, Georgia और Uzbekistan ने का हम इसको renew नहीं करने चाते हैं 5 सल के लिए और बाकी 6 countries ने कर दिया और 2002 में सिरफ ये 6 की 6 countries ही रह गहीं जो की अब CSTO के नाम पे as on date मान जाती हैं तो उनके members कोन कोन से बचें Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajakistan and Russia तो ये आपको 6 नाम याद रखने हैं इसलिए Belarus जो है रश्या की help कर रहा है क्योंकि as per CSTO उनको अगर किसी एक देश पर attack होता है तो तीनों को war में सब 6 की 6 countries को war में defense में आना पड़ेगा ठीक और इसका headquarter क्या है Moscow में है Russia ठीक तो ये है CSTO collective security treaty organization जो की NATO का object है और ये सारी आपको पता ही है cold war era से आपस में जो NATO था तो cold war era में बनाया गया था तो वो है ये अब divide देखे नेटो में आपको दिखाया है blue में और red दिखाया है जो की CSTO countries है तो आप देख सकते हैं बीच में कितना जो buffer state है जो gray में आप देख रहे हैं बीच में मैं आपको दिखाता हूँ ये वाली state ये है Ukraine तो basically जो gray Ukraine है वो एक तरह से buffer state है CSTO और NATO के बीच में तो लड़ाई का मुद्ध ये ही है कि ये जो buffer state है वो किसके पास जाएगी या फिर ये neutral ही रहेगी ठीक है तो बहुत ही कम states neutral रहेगी एक alliance का part है ठीक तो ये है divide जो कि NATO और CSTO का है इसको और detail में आप देख सकते हैं इस map में तो buffer state से ही रहे गई है जैसके मैं आपका Ukraine हो गई Finland हो गई ये दो तीन states ही रहेगी है जो कि ना तो CSTO का part है ना NATO का part है तो इससे पता जलता है कि Bipolar World जो Cold War era में था वो अपी भी है तो दोस्तों ये तो था हमारा NATO और CSTO के बारे में organization के बारे में अब देख लेते हैं बहुत important topic जो कि news में रहा है और questions बहुत बारी पूछे भी जा चुके है जबकि ये news में नहीं भी था तो SWIFT के बारे में अभी sanction लगाए है US से ने कि Russian banks को SWIFT जो है एक international जो system है उससे भार कर दिये गए उसको ban लगा दिये गए तो SWIFT क्या है वो देख लेते हैं फटवर शॉर्ट में जो अब से प्रिलम से पूछा तक है सबसे पहला question जो कि बहुत बार ही पूछा गया है अच्छे RBI के paper में भी पूछा गया और normal UPSC paper में पूछा गया है SWIFT की full firm क्या है Society for worldwide interbank financial telecommunication इसमें गलती क्या होती है आपको मैं पता देता हूँ भी question के options जो होंगे उसमें दिया जाएगा Society for worldwide interbank financial transactions दिया जाएगा आपको option तो आप transaction वज़े पर मार देंगे टिक लेकिन answer में क्या है telecommunication बहुत important है ऐसे ही याद रखना Society for worldwide interbank financial telecommunication transaction नहीं है ठीक है तो यह basically क्या है एक secure platform है जिसके अंदर की financial distribution यानि अलग अलग देशों के जो banks है वो आपस में information exchange करते हैं for the transaction they have done जो उन्होंने transaction की है उसकी जो information है वो trade इसमें हम exchange करते हैं different banks एक bank को एक specific swift code दिया जाता है उसके basis पे ही transaction की जाती है और वो information एक दूसरे से share करते हैं basically यह जो है यह actual money transfer में काम नहीं आता है actual money transfer इसके through नहीं होता है यह सिरफ middleman का काम करता है जो की verify करता है transactions को यह सिरफ verification का काम करता है और इसके अंदर 11,000 banks है over 200 countries ठीक है तो आपको यह याद रखने है इसमें actual पैसा transfer नहीं होता है इसमें सिरफ जो पैसा transfer हुआ है उसकी information को verify करते हैं यह कि वाक्ति में हुआ है कि नहीं है authentic transaction की नहीं इसका जो headquarter यह आप कह सकते हैं इसको based in Belgium तो यह Belgium में है और यह इसको साथ industrial countries के जो central banks है जैसे हमारा RBI है वैसे भी अलगला countries के जो central banks है Canada, France, Germany, Italy, Japan, Netherlands, Sweden, Switzerland, UK and United States and also Belgium यह देखते हैं इसको कि यह कैसे वह करता है इसको overseas करते हैं ठीक है तो यह एक बहुत ही important system है जो कि transaction को authenticate करने में काम आता है ठीक है और इसी के according Russia ने war से पहले भी आप कह सकते हैं एक Russia ने अपना system भी swift के parallel बनाया था हलाकि वह इतना popular नहीं है वर्ड में अभी SPFS system for transfer of financial messages तो यह swift का एक substitute का आ गया था तो यह अभी तक इतना popular नहीं है वर्ड में पर हो सकता बैन लग गया तो रोशिया से अगर trade करना हो तो इस system को follow करना पड़े countries को और चाइना ने अलड़ी support किया है तो यह चाइना के साथ मिलके भी एक system बना रहे हैं जो कि swift को टक कर देगा आज के वीडियो में हम आखरी card देख लेते हैं आखरी topic देख लेता है Cuba Missile Crisis या Cuban Missile Crisis ठीक है तो यह जो अभी हो रहा है ऐसा ही यह पहली बार नहीं हो है Cold War में ऐसा पहले एक बार ही हो चुगा था जब वर्ल जो है वो nuclear वर्ल की कदार पर आ गय थी तो Cuban Missile Crisis के आ गया है Cuba एक बहुत पास है और यह communist country है ठीक है Fidel Castro अपने नाम सुना होगा वो इनके head रहे है बहुत समय तक अभी जब तक वो expand ही होए थे recently तो वो इनके head ही रहे थे तो यह 1962 में क्या हो था यह Russia के influence में Russia ने यहाँ पे nuclear missiles अपनी लगा दी थी जो कि America को बहुत खत्रा दा ठीक है तो Russia कह था है कि जब हमने missile लगाई थी क्यूबा में 1962 में तो अपको लगा था कि अमेरिका की धर्ती को बहुत ज़्यादा खत्रा है जब आप नेटो को expand कर लेंगे और Ukraine को अपने enter ले आएंगे तो हमारे borders पे आप missile लगा देंगे तो क्या हमें खत्रा नहीं है तो इसलिए वो इत devices ठीक है और यह एक महीना चार दिन तक चले थे और यह अमेरिका ने इसके response में इटली और टर्की में जो की NATO allies हैं इसके वहाँ पे अपनी missiles लगाई थी और Soviet Union ने लगा दी थी क्यूबा के अदर तो यह आप मैप में भी देख सकते हैं छोटी सी country है center of the circle जो है आप epicenter कह सकत है क्यूबा इसकी capital क्या है हवाना तो यहां पर इन्होंने लगा दिये थे और यह आप देख सकते हैं मैप में कि इनकी जो missiles की range थी वह बहुत ही मैं पूरा का पूरा यूएस से इनकी जो nuclear missiles Soviet Union की उसकी coverage में आ गया थे यहां missiles लिगाने पर ठीक है तो यह it is the closest की हम nuclear war के कोस्ट ऑफ लॉरिड़े से सिरफ 140 किलोमेटर दूर थी यह missiles तो इसलिए American security को खत्रा था तो इसलिए यह एक war का मुद्धा उस समय बन गया था तो ऐसे ही अभी Ukraine में missile लगाना रशिया के लिए बहुत जादा खत्रा हो जाएगा यह रशिया का कहना है इसलिए यह topic important है ठीक क्यूबा गया था अपने अपनी मिसाइल जाम इतली और टर्की से हटा लेंगे और आप Soviet Union की जो है क्यूबा से हटा लेजे तो क्यूबा के बारे में आप को यह चीज़ और पता नहीं तो recently क्यूबा पे अमेरिका ने इतने sanctions लगा रखे हैं कि वहां पे अभी तक पिछले स साल तक last year ही internet आया था हमारे यहां पर इंडिया में 20-25 साल होगे internet को क्यूबा में 2020 में ही internet आया था तो इतने sanctions लगे में वहां नहीं गाडिया नहीं मिलती है क्योंकि यह communist country और map में नीचे देख सकते हैं South America की Venezuela वेनेजोला ने भी रश्या को support किया है क्योंकि वेनेजोला भ जो बचे वे 7 cards हैं इस जो हमने पूरे 13 cards जो भी Ukraine रश्या वार के हैं को मैं अगले वीडियो में आपके साथ कल लाओंगा शेर करूँगा तब तक अगर वीडियो पसंदा है तो प्लीज हमें सब्सक्राइब कर लेना वही एक actual reward है हमारा इतनी मेहनत करने का और यदि आप अल्रेडी हमारे सब्सक्राइबर हैं तो एक लाइक भी कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के शेर कीजिए जिससे की हमारा जो वीडियो है वो और लोगों तक भी पहुंच सके तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक ले बब बाई and happy learning